हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्लासिफाई चैनल के एक और बहतरी कमपैरेजन वीडियो में आज की इस वीडियो में हम दुनिया के दो बड़े स्टॉक एक्सचेंज कमपनीज यानि की बेचने आती और हम जैसे लिडिल इन्वेस्टर उन कमपनीज के शेर कोँगते हैं तो अगर आप दे शेयर मार्केट में इंट्रेस्टड है, तो आज का यह वीडियो पूरा देखिए क्योंकि आज के इस वीडियो में हम BAC और NYC का डीटियल कंपैरेजन करने वाल है दोस्तों Bombay Stock Exchange यानि की BAC की शुरुवात आज से करीब 146 साल पहले 1875 में प्रेमचन राउचन जी ने की थी जो की 19-वे सदी के एक काम या व्यापारी थे 31 अक्तूबर 1957 के दिन BAC Securities Contract Regulation Act के तहट Government Recognize भारत की पहली Stock Exchange Company बनी भारत के सबसे पुरानी और पहली Stock Exchange Company के चेर्मेन विक्रम जीट सेन और Managing Director आशिश कुमार चोहान है वही दूसरी तरब NYC की शुरुवात की बात की जाए तो 18 सदी में सभी अमेरिका के ब्रोकर्स डायरिक्ली एक दूसरे के साथ डील करके निलामी करते थे और जो ज़्यादा बुली लगाता था प्रोड़क उसका हो जाता था लेकिन 17 में 1752 के दिन 24 ब्रोकर्स ने साथ मिलकर नियॉक स्टॉक एक्सचेंज द्वारा बनाएं पहले बटन मूड आक्रिमेंट पर साइन किया जिसे NYC की शुरुवात हुई उस वक्त NYC में गवर्मेंट बॉंड्स और बैंकिंग स्टॉक्स की ट्रेडिंग की जाती थी 218 साल पहले शुरू हुआ नियॉक स्टॉक एक्सचेंज आज के समय में दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है जिसके चेर्मेन जेप्री स्प्रीचर और प्रेजिडन स्टेसी कनिंगम है दोस्तों बता दे BAC में इंडियन रुपी करेंसी में ट्रेड किया जाता है वही NYSE में United States Dollars में ट्रेड किया जाता है लोकेशन की बात करें तो बॉंबे स्टॉक एक्सचेंज भारत के मुंबई शहर की दलाज स्टॉक एक्सचेंज है और इशिया का सबसे oldest और सबसे पहला स्टॉक एक्सचेंज है वही NYSE Stock Exchange अमेरिका के नियॉक शहर के वाल स्टॉीट पे स्तीत है और फिलिपिडिया स्टॉक एक्सचेंज के बाद अमेरिका का दूसरा oldest स्टॉक एक्सचेंज है चलिए दूस्तों Blister Company और Network की बात करते है बरादे Bombay Stock Exchange में करीब 5400 Companies डेजिस्टर है और BAC का Network पurė इंडिया में फैला हुआ है वही New York Stock Exchange में करीब 2800 Companies डेजिस्टर है और NYSE का Network पुरे United States में फैला हुआ है Daily Ten War की बात की जाए तो BAC का Daily Ten War तीर हजार से दस क्रोट के बीच है और BSE में रोजाना चार से आर्ट लाग शेर्ट की ट्रेडिंग की जाती है वही दूसरी तरह वर्ड के सबसे बड़े स्टॉक एक्षेंज एन्वाइएसी का डेली टैनोवर लेटेस्ट डेटा के मुताबीत साट से सतर हजार करोड रुपे के आसपास है चलिए दस पर बात करते हैं मार्केट कैपिलाजेशन की बड़ादें Bombay Stock Exchange का Total Market Capitalization 2.2 Trillion US Dollar है और Top 10 World's Largest Stock Exchange by Market Capitalization के लिस्ट में BAC 10th position पर है वही New York Stock Exchange का Total Market Capitalization 30 Trillion US Dollar है और Market Capitalization के मामले में NYSE दुनिया की सबसे बड़ी Stock Exchange Company है Company Type की बात करें तो Bombay Stock Exchange Publicly Listed Company है जानकरी के लिए बता दे कि इंडिया में कोई भी Stock Exchange Company खुझ से Shares को अपने Exchange में Register नहीं करवा सकती इसलिए BAC के Shares आप NEC यानि कि National Stock Exchange से खरी सकते हो वही दूसे दुरब New York Stock Exchange की मालिकाना Company Intercontinental Exchange INC है और ये भी एक Publicly Listed Company है यानि Investor NYSE के Shares में भी अपना पैसा Invest कर सकते है चलिए दुस्तों बाकिर में इन दोनों Stock Exchange Companies के Indices की बात करते है अभी आप सोच रहे होंगे कि Indices होता क्या है तो आसान भाशा में बता है तो Stock Exchange में जितनी भी Company Register है उनमें से Top Companies मिला कर कैसा Performance देती है उसे दरशाने वाले Index Point को Indices कहा जाता है जिसे देखकर हम पता लगा सकते है कि आज बाजार उपर जा रहा है या नीचे Bombay Stock Exchange के Indices में B.A.C. Sunsex, S.N.P. B.A.C. Small Cap, S.N.P. B.A.C. Mid Cap, S.N.P. B.A.C. Large Cap और B.A.C. 500 शामिल है जिन में से B.A.C. Sunsex से तो आप शायद सभी वाकिफ होंगे वही दूसरी दिरफ New York Stock Exchange के Indices में Dow Jones Industrial Average, S.N.P. 500 और NYSE Composite शामिल है तो दोस्तो अगर आप ये शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए Question of the वीडियो में आपके लिए आज का Question है कि Bombay Stock Exchange कहां पे स्थी थे इस Question का Answer इसी वीडियो में चुपा हुआ है अगर आप इस Question का Answer जानते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए B.S.C. और NYSE का ये डीटियल कमपेरिजन वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करे अगर आप हमारे चैनल Classify पे पहले बार वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करे ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे तो दोस्तों मिलते हैं कैसे interesting comparison वीडियो के साथ एक नई वीडियो में हमारा यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद